नमस्कार, SPN9NEWS देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। कांग्रेस युवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीवी श्रीनिवास पर लगातार जो है वो शिकंजा कसता हुआ नजर आ रहा है ed और cbi का। अब इस मामले पर कहीं ना कहीं supreme court में जब सुनवाई हुई तो ये मामला और तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें, supreme court ने एक टिप्पणी की जिसके बाद कहीं ना कहीं ed और cbi के बारे में कहा जा रहा है कि जो भारतीय जनता पार्टी ed और cbi का दुरुपयोग कर रही है उसको लेकर के supreme court की टिप्पणी आई। दरअसल बीवी श्रीनिवास के मामले की सुनवाई करते हुए supreme court के एक जज जस्टिस गवई ने चुटकी लेते हुए कहा कि ed और cbi कहाँ है। दरअसल ये पूरा मामला क्या है वो आपको बता देते हैं। बीवी श्रीनिवास को पार्टी से निष्कासित सदस्य की यौन उत्पीड़न की शिकायत पर असम में दर्ज एफआईआर के संबंध में अंतरिम अग्रिम जमानत दे दी गई है। केस की सुनवाई के दौरान जस्टिस बी आर गवई ने असम सरकार के वकील की दलीलें सुनी। जस्टिस गवई ने इस बीच ed और cbi को लेकर चुटकी भी ली। जब additional solicitor general SV Raju ने अपनी दलीलें शुरू की तो पीठ ने उनसे पूछा कि क्या वो cbi या ed के लिए पेश हो रहे हैं। एसवी राजू ने उत्तर दिया कि वो असम राज्य के लिए उपस्थित हो रहे हैं। इस पर जस्टिस गवई ने पूछा, cbi ed अभी तक नहीं आए हैं। यानी कि सीधे तौर पर आ, supreme court के जज ने ed और cbi को लेकर के कहा कि वो अभी तक क्यों नहीं आए हैं। राजू ने कहा कि मामले को राजनीतिक से प्रेरित नहीं किया जा सकता है क्योंकि शिकायतकर्ता उसी पार्टी का सदस्य है। उन्होंने कहा कि याचिकाकर्ता सीआरपीसी की धारा इकतालीस ए के तहत जारी नोटिस को आगे बढ़ाने में पेश नहीं हुआ। उन्होंने राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा जारी नोटिस का भी जवाब नहीं दिया। राजू ने कहा कि हमने उन्हें दूसरा नोटिस दिया है। उनका कहना है कि वो अस्वस्थ है, लगातार वो नोटिस का उल्लंघन कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से ed और cbi का दुरुपयोग करके इस वक्त तमाम विपक्षी पार्टियों पर शिकंजा कसती हुई नजर आ रही है, उसके मद्देनजर कहा जा रहा है कि supreme court की अब ये टिप्पणी सामने आई है। देश ये बात जान रहा है कि किस तरीके से कांग्रेस पार्टी और तमाम विपक्षी पार्टियों पर शिकंजा ed और cbi का कसता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता जो है वो अब ed और cbi के शिकंजे में नहीं है। ऐसे में साफ तौर पर यह बात कही जा सकती है कि bjp किस तरीके से तानाशाही की राजनीति इस वक्त करती हुई नजर आ रही है। बहरहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।